नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं प्रियदर्शन। bihar में मुखिया जी सुरक्षित नहीं हैं और आए दिन मुखिया और मुखिया पति की हत्या के मामले सामने आते हैं और एक बार फिर से ऐसा ही मामला आज Ara में देखने को मिला है, जहां एक मुखिया की दिन दहाड़े बीच सड़क पर गोली मारकर हत्या कर दी गई है। मुखिया पति की यह हत्या हुई है Ara में और Ara जिले में हुई इस हत्या से पूरे के पूरे बाजार के इलाके में सनसनी फैल गई। बीच बाजार दिन दहाड़े अपराधियों ने बाइक सवार जो मुखिया पति थे उन्हें सड़क पर गिरा करके ताबड़तोड़ फायरिंग की और फिल्मी अंदाज में मुखिया पति की गोली मार करके हत्या कर दी गई। इस पूरे के पूरे हत्या की जो वारदात हुई है, वारदात की पूरी की पूरी जो रिकॉर्डिंग है वह सीसीटीवी कैमरे में रिकॉर्ड हुई है और यह पूरा मंजर इतना खौफनाक था जो दिखाता है कि bihar में कैसे अपराधियों का मनोबल सातवें आसमान पर है। पुलिस के इकबाल एक तरीके से यहाँ खतरे में है, क्योंकि दिन दहाड़े बीच सड़क पर एक मुखिया पति की हत्या हो जाती है और पुलिस और पुलिस का पूरा का पूरा जो महकमा है उसे इस बात की जरा भी जानकारी नहीं मिलती है। पूरी की पूरी पुलिस गश्ती सब कुछ अब सवालिया निशान में है। bihar में मुखिया पति को गोली मारकर हत्या कर देने का यह मामला भोजपुर जिले के कृष्णागढ़ थाना क्षेत्र से जुड़ा है। कृष्णागढ़ थाना क्षेत्र के सरैया बाजार पर रविवार को सुबह हथियारबंद अपराधियों ने पश्चिमी गुंडी पंचायत के वर्तमान मुखिया पति सह प्रॉपर्टी डीलर महेंद्र यादव की गोली मारकर हत्या कर दी। दिन दहाड़े इस वारदात के बाद गांव और आसपास के इलाके में सनसनी फैल गई। घटना के बाद स्थानीय लोगों ने आक्रोश भड़क उठा और उन्होंने Ara सिन्हा मुख्य मार्ग को जाम करके मृतक के परिजनों और जो आक्रोशित ग्रामीण थे उन्होंने बीच सड़क पर शव को रख दिया। घटना की सूचना मिलते ही मुफस्सिल थानाध्यक्ष संजय कुमार सिंह, डीआईयू इंस्पेक्टर शंभू कुमार भगत, बरहारा थाना के इंचार्ज जयंत प्रकाश, कृष्णागढ़ थाना इंचार्ज विवेक कुमार सहित काफी संख्या में पुलिस बल घटना पर स्थल पर पहुंचे और लोगों को समझाने बुझाने का प्रयास करने लगे। दरअसल महेंद्र पेशे से व्यवसायी हैं और सरैया बाजार में सरिया एवं गिट्टी की दुकान चलाते हैं। मृतक के पुत्र अंकुश कुमार की माने तो गांव में ही उनके खिलाफ केस हुआ था, जिसका पंचायती करने के लिए रविवार की सुबह अब वे अपने बुलेट से कृष्णागढ़ थाना गए थे। जब वह पंचायती कर वापस बुलेट से लौट रहे थे, उसी दौरान सरैया बाजार पर ही हथियारबंद अपराधियों ने उन पर ताबड़तोड़ फायरिंग की और गोलियां बरसा दी। इससे घटनास्थल पर ही उनकी मौत हो गई। दरअसल जो वीडियो फुटेज सामने आया है उसमें देखने को मिल रहा है कि जो महेंद्र हैं वो अपनी बाइक से जा रहे हैं और दो युवक जो हैं उनके पीछे दौड़ते हुए आते हैं और ताबड़तोड़ उन पर फायरिंग करते हैं। गोली लगने से वे वहीं पर गिर जाते हैं और गिरने के बाद यह देखने के लिए कि क्या अभी इनकी मौत हुई है या नहीं, उसके बाद फिर से नजदीक सट करके अपराधी फिर से उन पर गोलियां चलाते हैं और जब यह पूरी तरीके से वे संतुष्ट हो जाते हैं कि मुखिया पति महेंद्र की अब मौत हो चुकी है, तो उसके बाद वे वहां से भाग जाते हैं। और पूरी वारदात, जैसा मैंने आपको बताया कि दिन दहाड़े हुई, बीच सड़क पर हुई, भरे बाजार हुई और उस बाजार में हुई जहां अक्सर भीड़ भाड़ की स्थिति रहती है। सुरक्षा में ऐसे बाजारों में अक्सर पुलिस के जो दल हैं वो भी चौकस रहते हैं, पुलिस की गश्ती टीम भी मौजूद रहती है। लेकिन इन सबको धता बताते हुए अपराधियों ने बीच सड़क पर भोजपुर जिले में मुखिया पति की गोली मारकर हत्या कर दी। और एक बार फिर bihar में एक मुखिया के पति गोलियों के शिकार हुए हैं, अपराधियों के शिकार हुए हैं और उनकी मौत हो गई है। bihar में अगर हम पिछले कुछ दिनों से देखें तो यह कोई पहली घटना नहीं है, बल्कि पिछले करीब दो वर्षों में bihar में लगातार इस तरह की कई घटनाएं हुई हैं, जिसमें निर्वाचित प्रतिनिधियों और विशेषकर जो पंचायत से जुड़े हुए प्रतिनिधित्व होते हैं और खासकर जो मुखिया होते हैं उनकी गोली मारकर हत्या कर दी जाती है। तो यह मामला अब आरा जिले से आया है और आरा जिले में महेंद्र यादव की गोली मार करके हत्या की गई है। इस खबर में और क्या क्या अपडेट्स होते हैं, पुलिस इस मामले में किन लोगों पर क्या क्या कार्रवाई करती है, हम आपको तमाम अपडेट्स बताएंगे। फिलहाल हम आपको यह बताकर छोड़े जा रहे हैं, bihar में एक बार फिर से एक मुखिया पति की गोली मारकर हत्या कर दी गई है।